Hello all of you. So basically आज हमारा मेन जो आज वीडियो बनाने का मेन टॉपिक है कि भाई हम Subdomains कैसे फाइंड करें google dorks से, राइट। अब google dorks क्या होते हैं ये हमने लास्ट google hacking की सीरीज में बहुत सारा देखा है, राइट। और अगर आप में से किसी ने नहीं देखा तो आप चेक करें, राइट। और अगर ये वीडियो हमारे ऑफिशियल चैनल scode network पर है then आप indian cyber education चैनल पर जाकर वो प्लेलिस्ट आपको वहां पर मिल जाएगी और आप वहां पर सारे google hacking के वीडियोस आप वहां पर देख सकते हो, ठीक है। चलिए, सो बेसिकली आज हम लोगों ने फाइंड करना है Subdomains. Subdomains क्या होते हैं पहले ये समझा देता हूं और ये क्यों हम फाइंड करते हैं ये भी एक क्वेश्चन होगा। देखिए, अगर आप इथिकल हैकिंग कर रहे हो या फिर आप वेब पीटी कर रहे हो, आपको Subdomains फाइंड करने हैं और आपको पर्टिकुलर Subdomains फाइंड करने के बाद उन्हें चेक करना है, टेस्ट करना है, बहुत सारी चीजें। बेसिक अगर आपको हैकिंग के थ्रू करना है तो हमारे पास काली लिनक्स का टूल्स है, जैसे कि सबलिस्टर है, है ना। और अगर वेबसाइट पे जाओगे बहुत सारे टूल्स हैं, बट हम google dorks की मदद से कैसे कर सकते हैं वो समझना है, राइट। सो बेसिकली Subdomains के बारे में पहले समझा देता हूँ। example के तौर पर हमारे पास हमारे पास हमारी वेबसाइट है scode network dot com. Scode network dot com जो वेबसाइट है ये हमारा रियल डोमेन हो गया, इसको आप मेन डोमेन समझ सकते हो, ठीक है। अब अगर यहीं पर मैं सबडोमेन का example देता हूं, समझना। अगर यहीं पर कुछ लिखा है, जैसे लिखा है यहाँ पर training dot scode network dot com, तो ये हमारा सबडोमेन कहलाएगा ये वाला, ठीक है। ये सबडोमेन है because real domain से पहले यहाँ पर डॉट से पहले दो बार ये पहले ट्रेनिंग लिखा है, राइट। तो ये समझना। अब यहाँ पर आप फाइंड कैसे करोगे, सबसे पहले आपको मैं एक डॉक बता रहा हूं, आप नॉर्मली ऐसे चेक कर सकते हो google dorks, ठीक है। सो, सबसे पहले आप कैसे फाइंड करोगे, आप नॉर्मली आप लिखोगे साइड और आप लिखोगे scode network dot com. देखिए यहाँ भी मिल जाएंगे आपको प्रॉपर, यहाँ पर सारे वेबसाइट के जो भी पेजेस जो हैं लिस्टेड हैं आपके, वो भी आपको दिखेंगे, राइट। सो आपको मैं इसको कॉपी कर लेता हूं और यहाँ पर हमने पेस्ट किया और एंटर किया, राइट। सो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास एक आ रहा है online dot scode network dot com, एक W W dot scode network dot com, और यहाँ पर आप देख सकते हो scode network dot com. ये हमारी बहुत सारे पेजेस आ रहे हैं सारे, राइट। बट एक तरीका ये हो गया। अब दूसरा तरीका क्या है, देखिए दूसरा डॉक्स कैसे बनेगा वो समझा देता हूं। दूसरे डॉक्स के लिए आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर साइड लिखना है और यहाँ पर आपको कॉलन और स्टार लिखना है। स्टार का मतलब होता है ऑल, इसके पहले जो भी होगा वो आपका Scode Network.com, इस तरीके से आप फाइंड करोगे, ठीक है। या फिर आप ये कॉलन नहीं लगाओगे, आप साफ नॉर्मल चेक कर सकते हो, ठीक है। तो मैं दोनों आपको दिखाता हूँ, इनमें दोनों में डिफरेंस क्या होगा ये समझना है। सो बेसिकली हमने इसको सिलेक्ट किया, पेस्ट किया, इंटर। सो यहाँ पर देखिए ऑनलाइन डब्ल्यू डब्ल्यू ऑनलाइन यही दिखा रहा है, जो भी पहले है online W W online online, right. So आप देख सकते हो online dot Scode network dot com, W W dot Scode network dot com, right. और अगर आपको इस तरीके से नहीं देखना, आपको डबल कॉलर लगाना है, देन वो भी कर सकते हो। अब रन करते हैं, देखिए रिजल्ट आपको वही मिल रहा है, ठीक है। और थोड़ा डीप जाना है। अब डीप का मतलब क्या होता है, जैसे समझना, अगर Subdomains के भी अंदर Subdomains है, थर्ड लेवल डोमेन जिन्हें हम बोलते हैं, तो आप उन्हें कैसे फाइंड करोगे। जैसे मान के चलो फेसबुक का देख रहे हैं हम, तो यहाँ पर आपने एक स्टार लगाया, डॉट, एक और स्टार है आपका, डॉट फेसबुक डॉट कॉम, तो रियल डोमेन हो गया। इससे पहले डॉट से पहले यहाँ भी जो कोई भी नाम हो सकता है और यहाँ कोई भी नाम हो सकता है। तो इस डॉट को हम चेक करेंगे, तो इसके लिए हमने इसको कॉपी करा और हमने यहाँ पर जाके पेस्ट कर दिया, ठीक है, और इंटर किया। सो यहाँ पर देखिए आपको इस डोमेन का, इसका भी देख सकते हो, आपको थर्ड लेवल डोमेन ये मिल रहे हैं। यहाँ पर मैं इसको, इस लिंक को आपको कॉपी करके यहाँ पर दिखा देता हूँ, वेट, देखिए तो यहाँ पर समझिए इसमें पहले स्टोर है, स्टोर के बाद फिर से डॉट है, डॉट के बाद फिर ये लिखा है, फिर फेसबुक डॉट कॉम है, राइट। मैं इसको हटा देता हूँ अभी, ये हमें जरूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए, तो ये भी आप फाइंड कर सकते हो यूजिंग दिस, राइट। सो ये हमारे डॉक्स होते हैं और ये मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको पेस्ट कर दूंगा। आपको बस यहाँ पर फेसबुक या फिर अपनी वेबसाइट से रिप्लेस करना है चेक करने के लिए, और आपको वहां पर आपको रिजल्ट मिल जाएगा। क्लियर? चलिए, तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है देन आप लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।